बिस्मिल्था रह्मानुरहीम, असलो लेकुम फ्रेंट्स, आज हम बनाएंगे काईरी का अपशोला इसके लिए मैं काईरी को अल्रेडी बॉयल करके रकली में सॉफ्ट हो गई काईरी, अब हम इसे एक मिक्सिजर में डालेंगे अब हम इसका पेस्ट बना लें अब हम इसके हिसाफ से पानी आड़ कर लेंगे यह तंडा पानी है 4 टेबल स्पून शक्र अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से शक्र मिल्च हुए तक तोड़ी दर रखके इसके बाद डिशोट करेंगे अब यह कायरी का अपशोला बनके रेडी हो गया इसके अंदर छोटे-छोटे कायरी के चंस भी दाली में इसके अंदर भोती टेस्टी दिखता बीच भी पीने में ऐसा कायरी के चंस है तो अगर आप लोगों को यह दुपकाले में अपशोला बनाके पिए तो बॉड़ी कूलिंग का काम करता है अगर आप लोगों को यह अपशोला की रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर और मेरे चैनल पर आप लोग पहली बार है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए मैं भोती आसान तारीखे से बताई में केरी का अपशोला आइस क्यूब्स रहतों आप लोग आइस क्यूब्स दिदा लीजिए इसके अंदर भोती टेस्टी रहता शुक्रिया ठैंक्स पॉर वाचिंग अल्लहाँ आपीस